हेलो फ्रेंड्स, कोई त्यौहार हो या कोई ओकेशन, gulab जामुन एक ऐसी मिठाई है जो घर में हर किसी को बहुत ही पसंद आती है।
पर
ट्रेडिशनल वे में इसे बनाना थोड़ा मुश्किल होता है, इसलिए आज मैं गिट्स के प्रीमिक्स से gulab jamun की रेसिपी बनाना शेयर करने जा रही हूँ। मैंने 100 ग्राम के gulab jamun का गिट्स का पैकेट लिया है, जिसमें लिखा है कि इसमें 20 gulab jamun बनकर तैयार होंगे। इसके साथ ही इसमें पीछे भी सारे इंस्ट्रक्शन लिखे होते हैं, जिसमें कि डो लगाना, इन्हें फ्राई करना और चाशनी कैसे बनाना है, ये सारे इंस्ट्रक्शन होते हैं। लेकिन इन इंस्ट्रक्शन के अलावा भी आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होता है और 90% लोग यही गलतियां करते हैं जिससे उनके gulab jamun अच्छे नहीं बनते। तो आज मैं वही सब शेयर करने वाली हूँ। तो एक बाउल में गिट्स के प्रीमिक्स को हम डाल लेते हैं और एक चम्मच की हेल्प से इसकी सारी ही गुठलियों को हम ख़त्म कर देते हैं। आप चाहें तो प्रीमिक्स को एक बार छान भी सकते हैं। अब इधर गुठलियां हो गई है ख़त्म। पैकेट के पीछे लिखा है वन थर्ड कप दूध या पानी से आप इसका नर्म मुलायम आटा गूंथ ले, लेकिन यहाँ मैं इस दूध को डालते हुए इसे सिर्फ हाथों से मिक्स करूंगी। यहाँ पर एक बात का जरूर ध्यान रखें कि यहाँ हमें किसी भी प्रकार का कोई आटा नहीं गूंथना है, उससे आपके gulab jamun बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। चाहे तो इसे चम्मच से भी मिक्स कर सकते हैं, पर यहाँ पर इसका आटा बिल्कुल भी ना गूंथे। इसे थोड़ा-थोड़ा करते हुए वन थर्ड कप दूध पूरा डाल देते हैं और इसे यहाँ बस हम मिक्स करके ले लेते हैं। प्रीमिक्स आपको काफ़ी गीला नजर आएगा और लगेगा कि इसके gulab jamun कैसे बनेंगे। पैकेट के पीछे लिखा है कि आप इसका डो लगाकर डायरेक्ट गोलियां बनाना स्टार्ट करें, लेकिन इसे कम से कम 15 मिनट का रेस्ट हम जरूर देंगे जब तक हम चाशनी यहाँ बनाकर तैयार कर लेंगे। गैस पर मैंने एक कढ़ाई चढ़ा दी है। अब इसमें डालेंगे हम डेढ़ कप चीनी, साथ ही डालेंगे एक कप पानी और इस पानी में पहले हम हाई फ्लेम पर उबाल आने देंगे, जिससे कि चीनी यहाँ जल्दी से मेल्ट हो जाए। एक बार जब चीनी अच्छे तरीके से घुल जाती है तो गैस की फ्लेम को हम लो कर देते हैं और इसे लो फ्लेम पर पाँच से छः मिनट पकने देते हैं। तो यहाँ चाशनी में हमें कोई तार नहीं बनाना है, बस जब ये लो फ्लेम पर पाँच से छः मिनट पक जाती है तो यहाँ चाशनी हो जाती है तैयार। इसे हाथों पे इस तरीके से रब करने पर ये एक तेल की तरह नजर आती है। तो चाशनी में हम डालेंगे एक चम्मच कुटी हुई इलायची, इसे करेंगे अच्छे से मिक्स। अब चाशनी को हम ढक कर रख देंगे जिससे कि वो गर्म बनी रहे। तो चलते हैं अब हम प्रीमिक्स की ओर। तो आप देखेंगे कि यहाँ प्रीमिक्स ने सारा ही दूध को एब्जॉर्ब कर लिया है और ये थोड़ा ड्राई हो गया है। इसे एक बार हल्के हाथों से मिक्स कर देंगे और अभी भी यहाँ इसका हम डो नहीं बनाएंगे। और एक बार जब प्रीमिक्स सेट हो जाता है तो हाथों पे घी लगाकर इसके हम छोटे-छोटे बॉल्स बना लेते हैं।
तो यहाँ हमें gulab jamun छोटे ही बनाना है क्योंकि वो तेल में जाने पर काफ़ी बड़े हो जाते हैं। उनकी बॉल्स में हमें एक भी क्रैक नहीं चाहिए, नहीं तो तेल में फ्राई करते टाइम वो फटे फटे से नज़र आते हैं। और ऐसे ही मैं क्रैक फ्री बॉल्स बना लेती हूँ। प्रीमिक्स का डो काफ़ी सॉफ्ट है, इसीलिए बॉल बनाने में हमें थोड़ी भी परेशानी नहीं होती और बड़ी ही आसानी से हम बॉल्स बना सकते हैं। लेकिन अभी हम सिर्फ एक बैच में फ्राई होने वाली ही बॉल्स बनाकर तैयार करेंगे। बाकी की बॉल्स जब हम फ्राई करते रहेंगे तभी बनाएंगे। Gulab jamun को फ्राई करने के लिए आप तेल या घी का यूज़ कर सकते हैं। इधर मैंने तेल गर्म होने रख दिया है और तेल हमारा बहुत हल्का ही गर्म होता है तो हम gulab jamun की बॉल्स को इसमें डाल देते हैं। इस बात का ध्यान रखें कि gulab jamun को फ्राई करते समय गैस की फ्लेम लो हो। अगर हम हाई फ्लेम पर इसे फ्राई करेंगे तो वो बाहर से बहुत ही जल्दी लाल हो जाएंगे, लेकिन अंदर से कच्चे रह जाएंगे। Gulab jamun को डालने के बाद एक मिनट इसे चम्मच नहीं लगाए और एक मिनट बाद हम सिर्फ तेल में ही चम्मच ऐसे चला देते हैं, जिससे कि gulab jamun टर्न हो जाते हैं और दूसरी साइड से भी फ्राई हो जाते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि gulab jamun का साइज़ काफ़ी बड़ा हो गया है। तो यहाँ लो फ्लेम पर ही gulab jamun को अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आने तक फ्राई कर लेते हैं। उधर हम चाशनी को भी एक बार गर्म कर लेते हैं, क्योंकि चाशनी अब तक ठंडी हो चुकी होगी। जब हमारे gulab jamun अच्छे से फ्राई हो जाते हैं तो इसे हम निकाल लेते हैं और गर्मा गर्म ही चाशनी में हम इसे डाल देते हैं। तो इन gulab jamun को अब हम कवर कर देंगे और दूसरे बैच को भी फ्राई करके इस चाशनी में डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं कि पहले के डाले gulab jamun काफ़ी बड़े हो गए हैं और बाद वाले बैच के gulab jamun अभी काफ़ी छोटे नज़र आ रहे हैं। इन्हें चाशनी में हमें कम से कम आधे घंटे सोक करके रखना है। तो आधे घंटे बाद आप देख सकते हैं कि यहाँ gulab jamun हमारे परफेक्टली फूल चुके हैं और इस पैकेट से 15 से 16 gulab jamun बनकर तैयार हुए हैं। तो फ्रेंड्स, प्रीमिक्स से gulab jamun बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है, लेकिन आपको कुछ बातों का ध्यान रखना होता है, नहीं तो आपके gulab jamun बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनते हैं। तो यहाँ मैंने इसे पिस्ता से गार्निश कर लिया है। आप चाहें तो चांदी के वर्क से भी इसे सजा सकते हैं या इसे ऐसे ही इंजॉय कर सकते हैं। तो ये एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट फूले फूले gulab jamun यहाँ बनकर तैयार हैं। रेसिपी अगर अच्छी लगी हो तो करें इसे लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को फ्रेंड्स और फैमिली में शेयर। Thank you.